देखिए, आज बात करने वाले हैं vikas Lifecare के बारे में और इसके लिए बहुत क्वेरी आ रही हैं, गिरता ही जा रहा है ये, तो कहाँ तक गिरेगा सब देखने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ देखेंगे कि इसके target क्या हो सकते हैं और फ्यूचर क्या रहने वाला है वो देखेंगे हम। देखिए, अभी जो है इसका प्राइस चल रहा है सिर्फ चार रुपये और एक पैसे का और ये जो है अभी लाइव मार्केट ओपन हो गया है, सुबह के नौ बज गए हैं, नौ बज के नौ मिनट और माइनस में अभी ये खुला है। और देखिए, पाँच सौ छिहत्तर करोड़ की छोटी सी कंपनी है, चार का इसका करंट प्राइस। बाकी तो सारी चीज़ें खैर ठीक दिखती हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इसमें ये जो इसका चार्ट है ये हमको देखने को मिल रहा है पिछले एक साल से लगभग गिरा हुआ है नीचे को, हमेशा गिरता ही है। तो देखिए, इसके जो पहले जो सपोर्ट रहेगा तो वो सपोर्ट आता है ये चार रुपये का, जो कि आज इसने टच कर लिया है। यहाँ देखिए एवरेज करने की बहुत अच्छा चांस बन रहे हैं। फिर इसके बाद अगर बहुत ज़्यादा नीचे गिरता है तो तीन रुपये अस्सी पैसे, इससे ज़्यादा नीचे अभी फ़िलहाल नहीं जाएगा। देखिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आई तब जाकर लगभग साढ़े तीन रुपये के आसपास आ सकता है। तो अभी एवरेज करने का अच्छा समय है मेरे अकॉर्डिंग। मेरे पास भी अच्छी खासी इसकी एक होल्डिंग है, लगभग पंद्रह सोलह हज़ार करीब शेयर हैं इसके और चार रुपये पर ही ख़रीदे हुए हैं। तो अगर नीचे जाएगा इससे तो मैं एवरेज करूँगा, बाकी आप खुद देख लीजिएगा। कोई भी सलाह नहीं है इन्वेस्ट करने ना करने की। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है talegram का, वहाँ से उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ आपको मार्केट की हर न्यूज़ आपको मिलती रहती है। और देखिए, अगर हम बात करें इसके target की, तो target जो होंगे वो हो सकते हैं इसके पहला target पाँच रुपये का। और देखिए इसके अगर कॉन्ज और प्रोज देखें तो ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री कंपनी हो चुकी है। फ्यूचर तो कंपनी का अच्छा दिखता है, दो सौ बत्तीस परसेंट का सी ए जी आर है पिछले पाँच सालों का। साथ ही साथ अगर हम इसके कुछ कॉन्ज देखें तो इसमें प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग घटाई है, सिर्फ ग्यारह परसेंट की होल्डिंग है। और देखिए कई लोग इसमें कह रहे हैं कि बारह परसेंट जो है इन्होंने प्लेज किया हुआ है, तो वो बारह परसेंट ओवरऑल बारह परसेंट नहीं है, वो बारह परसेंट है इस ग्यारह परसेंट का बारह परसेंट। तो लगभग लगभग और ओवरऑल देखा जाए तो ये पड़ेगा लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास। तो इतना शेयर इनके प्लेज हैं, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। देखिए, क्योंकि कंपनी ने अपना कर्जा कम किया है, प्लेज करके अपने आप को एकदम से डेब्ट फ्री कंपनी बना लिया है। और देखिए अगर इसके हम सेल्स देखें तो सेल्स हमें बढ़ते हुए दिखाई दी हैं, नौ करोड़ की हुआ करती थी, एक सौ इकतीस पहुँच गई है। हर बार अब देखिए प्रॉफिट कितने अच्छे कर रही है कंपनी, क्योंकि देखिए कंपनी छोटी है तो ऑपरेटर इसको चला रहा है, इसलिए डरने वाली कोई बात नहीं है। वो बार बार नीचे लाते हैं फिर ऊपर ले जाते हैं, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। देखिए माइनस में तीन करोड़ के प्रॉफिट हुआ करते थे, मतलब लॉस थे ये, और अब पाँच करोड़ अट्ठासी लाख के प्रॉफिट है, तो काफ़ी अच्छे जो हैं प्रॉफिट कर रही है कंपनी। और नेट प्रॉफिट देखिए आठ करोड़ का है, जो ढाई करोड़ का था पिछली बार, तो नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। हर चीज़ कंपनी में अच्छी दिखती है, डरने वाली कोई बात नहीं है। हमेशा देखिए सेल्स ग्रोथ हमेशा बढ़ी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी बढ़ी है। सी ए जी आर इस साल माइनस में रहा है छब्बीस परसेंट का। तो इतनी छोटी मोटी जो है करेक्शन आते रहते हैं, बड़े से बड़े शेयर में आते हैं, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। कंपनी के पास रिजर्व भी हैं एक सौ बहत्तर के और तेरह करोड़ का छोटा सा कर्जा है, तो कर्जे बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है तेरह करोड़, तो डरने वाली तो कोई बात है ही नहीं। बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको पता ही है कि ख़राब है फ़िलहाल, लेकिन एक चीज़ इसमें अच्छी है कि एफ I I जो है, देखिए एफ I I ने आठ परसेंट इसको बाय किया हुआ है अभी भी, तो ये काफ़ी अच्छी बात हमें दिखती है। साथ ही साथ नए नए प्रोजेक्ट कंपनी काम कर रही है, कंपनियों का कुछ का एक्विजिशन भी इसने किया है, जैसे कि अभी कोहिनूर का किया था, तो अब एफ एम सी जी में भी जाएगी। कोहिनूर फूड्स जो है उसका इसने एक्विजिशन किया था। काफ़ी अच्छा कंपनी देखिए कर रही है काम, इन फ्यूचर बहुत अच्छे target हमें देखने को मिल सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।